वो योगी व्यक्ति है जिसको कर्म करने में कुशलता आ गई, काम करने का ढंग आ गया, युक्ति भी, नीति भी, रीति भी, प्रीति भी। जिस काम को आप करते हैं और आपकी रोजी रोटी चलती है उसको प्यार करना सीख जाइए। प्रीति पहले चाहिए, अपने काम को प्यार करने वाले बनो। जिस घर में बसे हो उस घर में अगर सुख चाहते हो तो अपने घर को प्यार करने वाले बनिए। उसको देख देख कर ये मत कहो किस घर में आके रहना पड़ रहा है। कितनी महिलाएं बोलती हैं नसीब फूट गए जो इस घर में आके बसे। जब आप अपने घर को ही बुरा बोलने लग जाते हैं तो वो घर आपको सुख शांति नहीं देता। अपने रिश्तों को प्यार करिए कि जो भी है, जैसा है, जिस तरह का है, मेरा बहुत अच्छा है, मेरे रिश्ते बहुत अच्छे हैं, मेरे ऊपर भगवान की कृपा है, लाखों से अच्छे हैं हम, भगवान की बहुत मेहरबानी है, ऐसा कहकर अपने नसीब को सराहना चाहिए। मेरी शादी तो वहाँ हो जाती तो कितना अच्छा होता, ये मिला नसीब में या ये मिली। इस तरह का बोल करके हम लोग अपने नसीब को खराब करते हैं। कितने लोग अपने काम धंधे में बैठ करके अपने काम को ही बुरा कहते हैं, अपने व्यापार को ही बुरा कहते हैं कि ये क्या काम मिला हमको, ये कोई काम है, ये कोई जॉब है, ये कोई नौकरी है, करनी पड़ रही है मजदूरी से, मजबूरी में कर रहे हैं। जब आप अपने काम को प्यार नहीं करते तो आपका काम आपको प्यार नहीं करता और फिर वो आपको खुशी नहीं देता। कृष्ण भगवान क्या कहते हैं, कर्म को कुशलता से करना सीखिए, और कुशलता से तब होगा जब अपने काम को प्यार करने वाले बनिए। आप अपनी कुर्सी पर बैठने से पहले जिस जगह आप अपनी रोजी रोटी के लिए काम करते हैं, चाहे नौकरी करते हैं, चाहे व्यवसाय करते हैं, ऑफिस में काम करते हैं, जो भी काम करते हैं, अपनी गद्दी पर, अपनी सीट पर, अपनी कुर्सी पर बैठने से पहले एक बार प्यार से उसे देखिए और उस मालिक को धन्यवाद दीजिए जिसने आपको रोजी रोटी दी है। उसका शुक्र मनाइए और प्यार से जाके उस जगह बैठिए और आशीर्वाद मांगिए मन मन में, मेरा मान सम्मान बना रहे और यहाँ से मेरे बच्चों का, मेरा घर जहाँ से चलता है, भगवान मुझे बरकत देना, मेरे काम में बरकत देना और मैं काम चोर ना बनूं।
अपना कर्म बहुत अच्छे से निभाऊं। तो आप ये देखना कि उस कुर्सी पर बैठते ही बात कुछ और बनेगी और अपनी टेबल को थोड़ा ठीक ठाक करके बैठिए। और अगर हो सके तो वहाँ एक प्यारा सा फूल लेके, ताज़ा फूल लेके आइए, पानी के गिलास में लगा के रख दीजिए। किस लिए? प्रकृति की, परमात्मा की मुस्कुराहट और खुशी फूल से दिखाई देती है। तो उस फूल को सामने रख करके ये ध्यान में रखना है कि तरोताजा बने रहना है, कोमल बने रहना है, मुस्कुराते रहना है, और जैसे फूल सुगंध से भरा है ऐसे मेरे कर्म में भी सुगंध आती रहे, मेरा कर्म भी मुझे कीर्ति देता रहे, ऐसा भाव रखकर फूल रखकर सामने बैठिए। अपने ग्रंथों में तो यहाँ तक लिखा है कि आप अपने घर के जल पात्र को जिसमें पानी रखा जाता, घड़ा, वो वरुण देव का, ब्रह्मा विष्णु महेश का स्थान है, अमृत कुंभ है वो। उसके ऊपर जो ढक्कन रखते हैं वहाँ एक फूल रख करके अपने कलश को, अपने पात्र को तिलक लगा दो और अमृत की कामना करो। जल है तो जीवन है। आपके शरीर में 72% पानी है। भोजन कम हो जाए, मतलब भूख जाग जाए तो बर्दाश्त हो जाएगी, और पानी की मात्रा घट गई, प्यास बर्दाश्त नहीं होती और चक्कर खाकर गिर जाएगा आदमी। तो आपको नियम ये माना गया है कि जो भी काम करते हैं उसे प्यार करना सीखिए। अपनी रसोई घर में जाते हैं तो अपनी रसोई घर में भी ये समझें कि ये भगवान का प्रसाद बनाने का अवसर मिला है, तो मेरे परिवार के लोग जो भोजन करते हैं वो भोजन भोजन ही नहीं, वो अमृत प्रसाद है। वो पहले भगवान को ही अर्पित करके और उसके बाद शेष को, प्रसाद को हम ग्रहण करते हैं, तो वो अमृत प्रसाद बन जाता है। तो कुछ भी करिए, अपने कर्म में प्रेम ले आओ।